Hello hello, good evening, good evening everyone. Okay, जैसे कि आप सभी देख सकते हैं, आ, एक मैंने आ, कल ही एक आ, क्लास में दिखाया था थोड़ा, तो मुझे ऐसा लगा कि ये Top View बहुत ज़रूरी है हम सबके लिए। Hello Alka ma'am, thank you for watching. Top view ज़रूरी है और कई बार हमें समझ में नहीं आता उसका drawing क्या है, तो उसी के बारे में मैं ज़रा आज बातचीत करूंगा। तो क्या मेरा वीडियोज़ और मेरा वॉइस जो है क्लियर आ रहा है? अगर क्लियर आ रहा है तो थोड़ा सा इग्नोलेज कर दीजिएगा प्लीज़। ओके, thank you. तो ये जो Top View है इसमें हम जैसे हम बिगनर्स को, hi Jyoti ji, welcome, welcome Prakash ji, okay good evening, सभी का गुड इवनिंग। ओके, ये जो Top View में हमको क्या दिक्कत होता है कि drawing सबसे ज़्यादा ज़रूरी है drawing. तो मैं बस बेसिकली मैं एक आ, तरीके से मैं इसे समझना चाहता हूँ हर वक्त कि क्या होता है कि आ, हमें मालूम है कि Top View से होने से आ, वो थ्री पॉइंट पर्सपेक्टिव ऐसे होता है, ये है वो है, तो काफ़ी लोगों को वो परेशानी लगता है कि three point perspective, three point कहाँ से जोड़ना है, ज़मीन के ऊपर पॉइंट बहुत दूर चला जाता है, ये सब तरीके, ये बहुत सारे प्रॉब्लम आ जाता है, ठीक है। तो hello hello Bimal ji, Jolly ji, Uma ma'am, okay okay okay, thank you Bansika, okay good evening, good evening all. तो मैं ये कह रहा था कि पर्सपेक्टिव को समझने के लिए हमें बहुत दिक्कत हो जाता है। जैसे यहाँ पे भी ये रेफरेंस है, आ, ये तो ये रेफरेंस है, तो रेफरेंस के अंदर से आ, जो लाइंस है उसके बारे में मैं बताना चाहूँगा कि ये लाइंस कहाँ से कैसे ये मूव कर रहा है वो थोड़ा बताऊँगा। तो थ्री पॉइंट पर्सपेक्टिव जैसे कि हम जानते हैं कि तीन पॉइंट के जरिए उसे हम कनेक्ट करते हैं, तो अक्सर क्या होता है बिगनर्स वो गुम हो जाता है, मतलब मिलता नहीं थ्री पॉइंट को कहाँ रखे कैसे करे। हाँ, बर्ड व्यू, वो चिट्टी वाला व्यू है ना, तो दोनों में थोड़ा डिफरेंट तीनों पॉइंट को मिला के करते। तो मैं आज ये बताना चाहूँगा कि चाहे आप ऑन द स्पॉट में हो, चाहे आप इस तरह से रेफरेंस के जरिए काम करो, बहुत सिंपल टेक्निक्स है जिसके जरिए आप हर लाइंस को आप आ, समझ सकते हैं। तो आप सभी का कमेंट्स भी मैं साथ साथ देखता रहूँगा। Hello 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 draw and बन Bandhan ji, okay good evening Swati ji, okay good evening Vipin ji, सभी को गुड इवनिंग। ओके, तो बातचीत भी करूंगा और काम ज़्यादा होना चाहिए स्पीड से। ओके, तो ये जो है कल मैंने मेरे एक वर्कशॉप जो डिज़ाइन किया था उसके अंदर मैंने ये दिखाया था स्टेप बाय स्टेप। तो उससे मैं रियलाइज़ किया कि जो बिगिनर्स है वो क्या फेस करता है, क्या प्रॉब्लम फेस करता है। इस तरह से आर्किटेक्चर देखते ही डरते हैं कि किस तरह से उसकी लाइंस है, क्या कैसे उसको drawing किया जाए। तो मैं इसे आ, बहुत सिंपल तरीके से समझाऊँगा थोड़ा सा। आ, जैसे कि आप देख सकते हैं काला रंग का छोटा सा स्केच बुक है। तो ज़रूर हमेशा आ, हर वक्त क्या होना चाहिए, हमें थंबनेल बनाना चाहिए, राइट। ओके, तो मैं यहाँ पे थंबनेल के जरिए थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा और दिखाना भी चाहूँगा, ठीक है। ओके, सबसे पहले क्या करना है, ये आपके पेपर हो गया और जैसे कि आपके लेफ्ट में जो रेफरेंस आपको देखने को मिल रहा है, ये आपके पेपर है। सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है जो जो लाइंस कहाँ से निकल रहा है, एकदम से पूरा ड्रॉ नहीं करना। मैं मान लो कि मैं पेंसिल लेके काम कर रहा हूँ तो मैं क्या प्लान करूँगा पहले कि इस एरिया में कुछ रास्ता है, इस एरिया में कुछ रास्ता सा निकल रहा है ऐसे, ओके। तो यहाँ पे कुछ ऐसे रास्ता, पहले रास्ता वाला मैं यहाँ पे देख देख लिया कि मोटा मोटा दोनों आंखों के पलकों को आधा आधा बुझाएंगे तो मोटा मोटा स्पेस दिखेगा। तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, ये रास्ता वाला स्पेस दिख रहा है। उसके बाद क्या करना है कि आपको इसी लोकेशन को जो बाएं जो लेफ्ट में बहुत सारा कॉम्प्लेक्स हमें दिख रहा है, इसे क्या करना है, हमें डिवाइड करना है। सेंटर में क्या बैठा है, ये वाला हिस्सा बैठा है। तो सेंटर वाले में, सेंटर में क्या करना है, इस जो आर्किटेक्चर को आपको बनाना है इस तरह से। तो आपको ये देखना है कि कितना एरिया ले रहा है ये। तो इस तरह से ये एरिया में आप ये आर्किटेक्चर डाल दिया। उसके बाद क्या करना है कि आपके सामने कुछ इस तरह से जो आपके घर दिख रहा है उनको ऐसे करके डालना है। तो ये इस तरह से आपको प्लान करना, ना तो एक साइड से आपने शुरू कर दिया और फिर आपको कहीं मिलेगा नहीं वो। तो देखो मेन तो क्या है कि मोटा मोटा जो पहले मैंने रास्ता निकाल दिया, फिर यहाँ पे जो आर्किटेक्चर, यहाँ पे जो बिल्डिंग्स है उस बिल्डिंग सेंटर में मैंने देखा, उसके ऑपोजिट में एक बिल्डिंग्स इस तरह से देखने को मिल रहा है, ओके। अपोजिट में ऐसे बिल्डिंग्स एक देखने को मिल रहा है। अच्छी तरह फॉलो कीजिए तो आपको समझ में आएगा। तो शुरू में क्या करना है, आपको इस तरह से प्लान करना है और इस समय आपको हर जो वर्टिकल लाइन है सब स्ट्रेट लाइन है। आप देखिए जो जिस एंगल्स में हम खड़े हैं, जो भी घर आता है उसके सारे वर्टिकल लाइन जो है स्ट्रेट लाइन्स है नीचे की ओर, ओके। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे अंधेरा सा है, ये रोड है, ये है, और इस तरह से जो कि आप प्लान करेंगे तो सब कुछ उसके अंदर सेट हो जाएगा। तो ये ये तो है कि किस तरह से आपको पेपर के अंदर आपके जो भी जितना एरिया आप लेना चाहते हैं वो कैसे सेट करेंगे, ये हो गया एक आ, तरीका। तो इस तरह से आप थंबनेल बनाने से थंबनेल के अंदर भी आपका प्लानिंग हो जाता है कि कहाँ से कहाँ तक एरिया आप ले पा रहे हैं और ठीक ठाक हो पा रहा है कि नहीं, ये थंबनेल के अंदर भी हो जाता है ये काम।
ओके, एक सेकंड दीजिए, आ, ये हो गया। तो मैं वन साइड सेट कर रहा हूँ आपको समझने के लिए कि जो भी मैंने घर का ड्रॉ किया थोड़ा सा आपको महसूस होने के लिए वन साइड, ताकि वो जो सूरज की रोशनी है थोड़ा आगे से आ रहा है इधर, ठीक है। यहाँ पे कुछ छाया, यहाँ पे कुछ गाड़ी गुड़ी होगा ऐसे छोटे छोटे, तो ऐसा कुछ है जो भी हमको देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से जो पहले क्या करो कि पूरा drawing ना करो, पहले क्या करो ऐसे प्लानिंग करो कहाँ पे क्या, अ, इस तरह से बॉक्सेस के जरिए आप थोड़ा सा प्लानिंग कर लो। उसके बाद आप धीरे धीरे डिटेल में जाओ। यहाँ पे मैं जो वो ट्विस्ट बताने जा रहा हूँ वो कैसे पकड़ना है वो मैं बताने जा रहा हूँ अभी, कि लाइंस को कैसे देखना है। ओके अनुरुद्ध जी, सब मिलेगा। Very interesting, interesting topic. Okay thank you, thank you. Okay तो एट फर्स्ट देखो ये कैसे क्या करना है कि आपको, हम्म, ये जैसे है ये, ये फोटो मान के चलो, मेरे पास बड़ा सा है पेंटिंग में बनाया था, तो मैं फोटो मान के चलो। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो लाइंस है ना, पेपर के कौन से हिस्से से बाहर जा रहा है, किस डायरेक्शन में बैठा है ये, ये लाइंस कैसे, मतलब ये जैसे भी लाइन कहीं से भी रास्ता का बाहर जाता है, कौन से डायरेक्शन से बाहर जा रहा है, उसे ज़्यादा ध्यान रखना है। उसके बाद आप क्या करो कि इस तरह से जो आपको ये मालूम है कि आपके ये जो है हॉरिजॉन्टल, ये वर्टिकल, राइट। इसमें तो आपको कोई, अ, हिला नहीं सकता ना। एक वर्टिकल को आप समझ सकते हो सीधा है कि नहीं, एक हॉरिजॉन्टल को आप समझ सकते हो कितना सीधा है। तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कौन कौन है, यहाँ पे वर्टिकल देख सकते हैं, हर कोई जो दीवार के जो लाइंस है हर कोई वर्टिकल है, तो आप यहाँ पे रख के देख सकते हो, है ना। तो वैसे ही है। उसके बाद जो हॉरिजॉन्टल लाइंस है वो क्या हो रहा है, ऐसे थोड़ा सा तिरछा हो रहा है। वो कैसे तिरछा है, कितना तिरछा है, उसके ऊपर रख के आप समझ के उसको इसके ऊपर रखा, फिर आपने उसके ऊपर जाके ऐसे प्लानिंग कर लिया। तो इस तरह से अभी जैसे ये लाइंस किधर को जा रहा है, तो जिस तरह से आपके पास टैब भी होगा तो उसके पास भी बड़ा करके रख के भी आप देख सकते हैं। और, और, और मजे की बात क्या है कि ऑन द स्पॉट में जब जाते हैं, एक आंख बंद करो, हाथों को इस तरह से सीधा खोलो और ये जो पेंसिल, पेंसिल जो है आपके पास है उसको इस तरह से रख के देख सकते हो तो कितना एंगल पे है। बहुत सिंपल तरीके से कुछ लाइंस ही है जो आपको तंग कर रहा है, ठीक है। तो एक तो हमें मिल गया जो वर्टिकल लाइन, हर एक लाइन जो है हमें स्ट्रेट, मैक्सिमम लाइन जो है हमें स्ट्रेट देखने को मिल रहा है। बाकी जो ये जो लाइंस है तो इस तरह से रखने के बाद मालूम चलता है ये सीधा नहीं है, ये ऐसे है, ये सीधा नहीं है, ये, ये सीधा वर्टिकल नहीं है, ऐसे है। उसके ऊपर रखने से आपको मालूम चलता है। तो बेसिक तरीका से ऐसे भी आप इसे drawing को कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना, दोनों आंखों के पलकों को बुझाना आधा आधा, आपके मोटे मोटे जो एरिया मिलेगा उसे ड्रॉ करना है। उसके बाद धीरे धीरे डिटेल्स की ओर जाना है, ठीक है। एक पहले आप अगर बॉक्स बना के, घर बना के, drawing करके पूरा खिड़की विड़की बनाते हो, उसके बाद आपको स्पेस नहीं मिलेगा, आप देखेंगे अरे ये कहाँ जाएगा फिर। तो इससे पहले जैसे कि मैं थंबनेल के बता रहा था, ऐसे करके प्लान करना, उस तरह से प्लानिंग करना है। आपके समय की बचत की वजह से मैंने हल्का सा ड्रॉ करके रखा। अभी सीधा सीधा हम क्या करेंगे, कलर करेंगे। जो भी सवाल आपके होंगे जरूर आप कीजिए। ओके, अलग अलग डिवाइस में अलग अलग कलर हमको देखने को मिलता है। आ, जैसे कि मैं यूट्यूब पे शेयर किया तो वहाँ पे थोड़ा वायलेट में दिख रहा है, मेरे डिवाइस में थोड़ा सा टार्कोइज दिख रहा है। तो कोई बात नहीं, आप जो किसी एक को फॉलो करो उसको फॉलो करके करेंगे तो सारे कलर कॉम्बिनेशन बनते जाएगा उसी हिसाब से, ठीक है, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं। तो यहाँ पे क्या है कि आ, मुझे जो दिख रहा है कि थोड़ा सा टार्कोइस है, थोड़ा सा अल्ट्रामरीन है, थोड़ा सा बंसियाना, थोड़ा सा ऑरेंज, orange is good. बंसियाना में ज़्यादा येलो है, ज़्यादा येलो होने के कारण ब्लू के साथ मिल के वो ग्रीन ग्रीन होता जाएगा। तो अल्ट्रामरीन थोड़ा टार्कोइस और मैं ऑरेंज को मिला लिया यहाँ पे, ठीक है। तो मैं आ, जो एक कलर का जो एक रिदम बनता है, एक जो कलर जो बेस बनता है, ओवरऑल जो कलर आपको जो हार्मनी यहाँ पे देखने को मिलता है, उसके लिए मैंने क्या किया, इस कलर का एक वॉश दे दिया ताकि वो उस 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 एरिया का, उस मौसम का फील आए इसके अंदर। ओके, इसके बाद अगर हम कुछ कलर यहाँ से लिफ्ट भी करते हैं जो हाईलाइट एरिया में, तभी हमको क्या उसमें कुछ ना कुछ कलर टच हुआ है। कुछ खास एरिया जहाँ पे जिस तरह से रोड के इस हिस्सा में कुछ लाइट ज़्यादा ज़्यादा आ रहा था। Hello Sikandar sir, thank you so much. <laughs> Okay, तो यहाँ पे जैसे ये रोड के ऊपर बहुत ज़्यादा हाईलाइट है, मैं वहाँ पे थोड़ा सा कलर लिफ्ट कर लिया। तो देखिए हर आर्टिस्ट के अलग-अलग टेक्निक्स है, वो टेक्निक्स आपको जानना बहुत ज़रूरी है, उससे बहुत इजी हो जाता है आपको, अ, बहुत कुछ आगे मतलब आगे बढ़ जाते हैं थोड़ा। तो इस तरह से ये, ये भी एक टेक्निक्स है। इस तरह से हमें जो मेन जो हाईलाइट है, जहाँ पे भी ऐसे कुछ मोटा-मोटा जो हाईलाइट है हम इसको निकाल सकते हैं। और इससे क्या होगा कि एज नहीं बनेगा, वाइट भी एज बनता है। वाइट अगर हमें बराबर से अगर पूरा रख दिया तो भी वो भी एज लाइन बनता है। तो ऐसे में क्या होगा, एज लाइन नहीं बनेगा। लाइट ध्यान रखना है कि थोड़ा सा आगे से है, मतलब फ्रंट से है और ऊपर से है थोड़ा लाइट, तो शेडो से हमें पता चलता है कि किधर से है light. Okay, hello Nishikant ji, thank you for watching, thank you for आपका आना। <laughs> ओके ओके, तो यहाँ पे क्या करेंगे, ड्राई कर लेंगे। एक्चुअली जो ये जो टैब के अंदर वो इस तरह से ब्लूज आ रहा है, तो मैं ब्लूज ले रहा हूँ। तो डिवाइस अलग-अलग होता ही है। प्लेन में अगर हमें, हमारे पास ड्रायर ना हो तो पेंटिंग को जल्दी कैसे सुखा सकते हैं? देखिए मैं, मैं बताऊं कि ये जो हेयर ड्रायर हम यूज़ कर रहे हैं ये बस लाइव के लिए हम यूज़ कर रहे हैं, हमें जल्दी के लिए नहीं यूज़ कर रहे हैं हम। आई मीन जल्दी तो है ताकि आपको बैठा नहीं रह, रहना पड़ेगा, बट ये नेचुरल टाइम में ड्राई होने से ही अच्छा है। तो प्लेन एयर में आपको क्या दिक्कत है, सूखने तो वैसे ही हवा लगते जल्दी, प्लेन एयर में जल्दी सूखता है क्योंकि हवा चलता है, धूप लगता है तो सूख जाता है, ठीक है। वाटर कलर मीडियम में वॉश जो है, कलर वॉश जो है ज़्यादा लिया करिए, मतलब एक wash, first wash, second wash, third wash, fourth wash, ऐसे करके आप जो वॉश का जो लेयर है आप बढ़ाते रहिए। हम अक्सर क्या करते हैं, गलती यही करते कि बहुत जल्दी फिनिश करते हैं।
अभी क्या करूँगा कि थोड़ा सा सेकंड वॉश की ओर जा रहा हूँ, मतलब फर्स्ट वॉश हमने दे दिया वो लाइटली एकदम टेन परसेंट, अ, कलर, बाकी, अ, जो है वाटर है, आपको मालूम है। अभी धीरे धीरे फिफ्टीन परसेंट में चलूँगा, एकदम ट्वेंटी परसेंट भी नहीं, फिफ्टीन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट कलर, बाकी वाटर। सर आपके हिसाब से पेपर वाटर कलर में कितना, वाटर कलर में कितना मैटर करता है? सर आपके हिसाब से पेपर वाटर कलर में थोड़ा सा सम और नहीं समझे थोड़ा क्या सर आपके हिसाब से पेपर वाटर कलर में कितना मैटर करता है? कुछ, कुछ हिसाब लग नहीं रहा, थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है, बट क्लियर बोलेंगे तो क्लियर जवाब भी थोड़ा सा देने में मुझे आसान हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे अच्छी तरह हमने ड्राई कर लिया, तो उसके बाद अच्छी तरह इसलिए ड्राई करना है कि इसमें पैचेस ना आए, ठीक है। ओके, तो हम सेकंड वॉश की ओर जा, ओर जा चलते हैं। सेकंड वॉश में हमें जैसे कि आ, थोड़ा सा कोबाल्ट ब्लू, लेवेंडर, और यहाँ पे क्या है मोटे मोटे बहुत हम यूज़ करने वाले हैं कलर बस, और कुछ कुछ कलर जो है बदलते जाएगा, जैसे खाने में हम मसाला डालते बहुत सारे, उस हिसाब से कुछ कुछ मैं हाईलाइट छोड़ता हुआ नीचे की ओर जाऊंगा। इसके साथ थोड़ा सा जो कलर देखने को मिल रहा है थोड़ा सा रेड ब्राउन है। क्या है कि ये मिडिल टोन, मिडिल टोन नहीं है, सेकेंड वॉश में हम चल रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा बंसियाना, बंसियाना के साथ थोड़ा सा अल्ट्रामरीन, बट आप देख सकते हैं कितना कलर मैं यूज़ कर रहा हूँ, कितना वाटर है इसमें। अब उसे ज़्यादा फॉलो कीजिए। मुझे, मेरे पास बहुत कलर है डालने के लिए, बट नहीं एकदम से नहीं डालूँगा। यहाँ पे कुछ बिल्डिंग्स तो रेड स्टोन में था, थोड़ा सा रेड ब्राउन के साथ थोड़ा टचअप लिया है।
सामने वाला बिल्डिंग भी, ये वाला भी थोड़ा सा इस तरह से कलर है, आप देख पा रहे हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, ये जो सेकेंड वॉश के लिए हम कुछ कलर बना रहे हैं और वही लगा रहे हैं, हल्के हल्के, एकदम से हमें ज़रूरत नहीं है। जो हाईलाइट है वो अभी हम रख, रखते चलेंगे धीरे धीरे, कुछ इस तरह से। फ्लैट ब्रश से क्या है कि ये जो कटिंग बहुत अच्छी तरह से हम संभाल पा रहे हैं। बहुत कुछ है, मैं भी उतना डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ। रेड ब्राउन का नाम क्या है? रेड ब्राउन का नाम रेड ब्राउन है। आ, आपको अगर रेड ब्राउन नहीं है तो आप स्कारलेट यूज़ कर सकते हैं उसके बदले में। आ, थोड़ा सा रेड कोई भी, जैसे वर्मिलियन भी यूज़ कर सकते हैं इस तरह से। जैसे ऑरेंज ले लेता हूँ यहाँ पे। तो धीरे धीरे वो जो कलर में भी जो चेंजेस लेके आ रहा हूँ धीरे धीरे, उसमें क्या होगा कि थोड़ा सा ट्विस्ट आएगा, मज़ा आएगा कि बहुत सारे कलर, बट कोई भी कलर जो है बहुत सारे उभर के नहीं आएगा। आप देख सकते कि मतलब ऐसा नहीं कि कोई भी कलर ये कहे कि मुझे देखो। Hello Swati ji, thank you, thank you. Okay.
तो बहुत मोटे मोटे मैं बहुत चिंता नहीं कर रहा हूँ, दोनों आँखों के पलकों को आधा आधा बुझा रहा हूँ और मोटा मोटा जो शेप दिख रहा है मुझे कलर के डार्क स्पेस दिख रहा है उसे मैं कलर फील कर रहा हूँ इस तरह से, ठीक है। तो हमने बताया कि किस तरह से drawing करना है, हमने बताया कि किस तरह से फर्स्ट वॉश देना है, फिर इस अभी हम सेकंड वॉश में कुछ कलर यूज़ कर रहे हैं और जैसे कि बहुत सारे वैरायटी है वो भी हम वैरायटी भी दे रहे हैं। ओके, वाटर कलर में लेयर लेयर छोड़ते समय उसकी ट्रांसपेरेंसी ख़त्म हो जाती है कभी-कभी, तो उसके कैसे हम रोक सकते हैं? आ, हाँ, क्या होता है कि लेयर बार-बार जब यूज़ करते हैं, हो सकता है आपको ड्राई करना चाहिए कुछ समय, तो शायद आप ड्राई नहीं करते, उसकी वजह से भी आपको हो सकता है जो पहले लेयर आपने किया है उसी में जाके मिल जाता है, तो जिसके वजह से ट्रांसपेरेंसी खत्म, मतलब वो बनता नहीं है। थैंक यू स्वाति जी। ठीक है, चलने दो सवाल बीच बीच में मैं देखता रहूँगा। अच्छा, अवतार फिर Sanjay ji, okay, hello hello Sanjay ji, okay. हाँ, इसके साथ साथ मैं ये भी बताना चाहूँगा, कल मेरा एक स्कल्पचर का वर्कशॉप है, संडे पाँच बजे से लेकर के सात बजे तक, तो वो भी आपको आप ज्वाइन कर सकते हैं उसे। कल्चर, उसमें टेक्सचर मैं दिखाता हूँ, एक पेंटिंग दिखाता हूँ जिससे कि आपको मालूम चलेगा मैं क्या प्लान कर रहा हूँ। जैसे कि ये स्कल्पचर पेंटिंग है, तो ठीक है, तो इसमें किस तरह से लाइट मेंटेन हो रहा है, इसके अंदर किस तरह से टेक्सचर है, डार्क कैसे मेंटेन करना, तो इसके बारे में मैं वो कल का वर्कशॉप में मैं प्लान किया है जो मेरे आ, हाँ, तो इसके लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। एट हंड्रेड फ़ी है उसका, और कल जो है उसकी पाँच बजे से लेकर के सात बजे, तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे ये जो ये जो पार्ट में हम क्या करेंगे, बंसियाना के साथ थोड़ा सा आ, जो भी ऑरेंज स्कारलेट जो भी हमको मिला, थोड़ा रेड रेड सा कलर दिख रहा है। क्या है कि रेफरेंस पे कलर को फॉलो करो ज़्यादा और कुछ नहीं।
कलर को फॉलो करते हुए मतलब मोटे मोटे शेप जो कि उसके आपको कलर करना है। इस वाले बिल्डिंग में कुछ पिंक कलर मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे कुछ पिंक कलर, इसलिए क्रिम्सन को और ज़्यादा ऐड किया मैंने थोड़ा ज़्यादा। ओके, यहाँ पे राइट साइड में एक जो घर दिख रहा है उसके छत अच्छा ही है कि दोनों तरफ बैलेंस बन जाएगा थोड़ा कलर के, ये उतना ही है। मेरे वाटर कलर करते समय कितने समय हो चुका, मैं बचपन क्लास थ्री में था तब से मैं वाटर कलर शुरू किया था। उसके बाद मैं ग्यारह बारह क्लास तक मैं वाटर कलर करता रहा। उसके बाद मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स भी था, मैं सिखाता था। उसके बाद मैंने बारह क्लास में गया तो मैं मुझे आ, वो मैंने क्या किया, वो आर्मी ज्वाइन किया। तो आर्मी ज्वाइन करने के बाद दस बारह साल मैंने छूट गया मेरे से पेंटिंग, बहुत बिजी शेड्यूल था। मैं आर्टिलरी के अंदर था, मैं एक गनर था, वहाँ पे बहुत सारे तोपे फायर किया है। उसके बाद लास्ट लास्ट में एक दो साल मैंने पेंटिंग शुरू किया। उसके बाद मैंने ऐसा लगा मुझे कि मैं पेंटिंग कर सकता हूँ। उसके बाद जितना मैंने पेंटिंग किया दो पिछले दो तीन साल में शायद कोई आर्टिस्ट इंडिया का किया नहीं होगा जितना मैंने किया है। मैं उसका एक एक हिसाब दे सकता हूँ। Sir ji which brown are you using? Brown में बंसियाना है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं, और एक रेड ब्राउन जो कलर है वो मिजलो का है, वो हम यूज़ करते रहते हैं कभी कभी, कभी कभी नहीं, काफ़ी यूज़ करते हैं। ओके, जो शुरू में कलर बनाया था याद होगा आपको, टार्कोइस के साथ, अल्टामेन के साथ और ऑरेंज के साथ, वही कलर को दोबारा थोड़ा बना के मैं क्या करूँगा, यहाँ पे रोड के ऊपर थोड़ा सा कलर लगाऊंगा। इस समय थोड़ा सा संभाल के करना है क्योंकि जो रोड के ऊपर जो ट्रैक लाइन है वो भी दिखाना मैंने, ठीक है। ओके, घबराने की कोई बात नहीं है ऐसा। तरह से।
और धीरे धीरे उस एरिया में क्या करूँगा मैं, छोड़ दूँगा कलर को, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा लाइट टकरा रहा है। थोड़ा सा पेंस क्रिएट कर देता हूँ, सॉरी। इसके बीच में कुछ टैक्सी, कुछ बसेस, उसके लिए भी मैं, अ, थोड़ा बॉक्सेस के ज़रिए मैं छोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। कुछ कुछ छूट रहा है, कुछ कुछ हमसे बाय मिस्टेक तो कुछ ट्रैक आपको दिख रहा है शायद अभी। तो इस तरह से कुछ हम ट्रैक लाइन को निकल रहे हैं जो भी रोड के, और कुछ कुछ टैक्सी, कुछ बसेस, उसके लिए लाइट छोड़ रहे हैं जिसके उसके छत के ऊपर लाइट महसूस हो और आसानी से वो दिखे। जैसे मैं स्पीड में कर रहा हूँ, आप आराम से कर सकते हैं इसे। और इसके साथ साथ मैं फिर से एक बार आपको याद दिलाना चाहूँगा, जो चितकुल, अभी अभी हम चितकुल गए थे, चितकुल के लिए एक हमने, अ, वर्कशॉप का प्लान किया है, online वर्कशॉप है, वो रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है।
डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट के साथ हमने वो मैं सिकंदर सर और निशिकांत जी लेके आ रहे हैं। हाँ। तो देखिए कुछ इस तरह से हमने एक साइड से वो रोड बना दिया, रोड के अंदर वो रास्ता वगैरह वो जो है हमें देखने लग गया है ना, दिखाई दे दिया। फर्स्ट वाश, मिडिल टोन, ये जो है सेकंड वाश, मिडिल टोन जो भी बीच में जो आता है, फिर डार्क, फिर शेडो, ये ये जो है इसके आ, इस पे आपको थोड़ा सा स्टेप बाय स्टेप चलना है। क्या क्या होता है, नहीं तो क्या है आ, हम बहुत जल्दी कंप्लीट करने के लिए सोचते हैं, उसमें बहुत गड़बड़ होता है। ओके, तो अक्सर वो रैंडम स्ट्रोक्स मैं यूज़ करता ही हूँ और अभी भी करूँगा। धीरे धीरे क्या कलर जो लेयरिंग है, कलर का जो वैल्यू है, हम उसको बढ़ाते जाएंगे। अल्ट्रामरीन बंसियाना बहुत अच्छा एक कलर बनता है डार्क करने के लिए। तो जब भी हम डार्क यूज़ करते हैं, अच्छा उसमें वाटर जो है मेंटेन करना ही है। कुछ लाइट, कुछ मिडिल टोन, कुछ शेडो, इसी इसी के साथ तो इसी के साथ मतलब वो सारी मज़ा आता है देखने में। ये वो कुछ नहीं कर रहा हूँ मैं, बस कुछ कॉन्ट्रास्ट क्रिएट कर रहा हूँ, कुछ इस तरह से शेडोज जो देखने को मिल रहा है।
स्केल, कितना स्केल होना चाहिए इस एरिया में। देखिए ये जो खिड़की विड़की छोड़ा जो भी है, कितना स्केल होना चाहिए वो ज़रूरी है। ओके, ये रेफरेंस फोटो कहाँ मिलेगा? मैं बार-बार वो पिंटरेस्ट से ही लेता हूँ, आप भी वहीं पे मारिए हाथ। ओके, तो फिर से ये जो बिल्डिंग्स है, थोड़ा बिल्डिंग थोड़ा सा भी कॉन्ट्रास्ट मांग रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। और मैं बहुत, अ, मतलब, अ, इंजॉय कर रहा हूँ इस पेंटिंग के साथ, और मुझे परवाह नहीं है इधर उधर लाइन जाने से। आपको परवाह होता है तो तब जाके ख़राब होता है काम, तो कोई बात नहीं, मतलब आप डरना नहीं है, वाटर कलर करना है तो डरना नहीं, क्योंकि एक्सीडेंट मीडिया में अक्सर एक्सीडेंट होता रहता है और आपको निराश करता रहता है। तो करते करते क्या होगा, एक दिन आपको आएगा कि उस एक्सीडेंट को भी आप मतलब काम में लगाना है। जो यहाँ पे एक्सीडेंट होता रहता है, अभी भी हो रहा है, उस एक्सीडेंट को आपको काम में लगाना है, ठीक है। डरते डरते करेंगे तो वो सब दिखता है उसमें कि डर भी दिखता है उसके अंदर, पेंटिंग के अंदर, उसका मज़ा नहीं आता। तो फिर से मैं एक बार याद दिलाता हूँ, कल मेरा वर्कशॉप है जो कि कल्चर पेंटिंग का बहुत ही गजब का टेक्सचर के साथ, वो लाइट एंड शेडोज़ के साथ मैं दिखाने जा रहा हूँ। जो भी इंटरेस्टेड है वो ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, देखो वाटर कितना है वो ज़्यादा देखो, वाटर से बिल्कुल फ्लो हो रहा है ये सब। जब भी डार्क के साथ खेलना है, वाटर को अपना दोस्त बनाने का है। अच्छा, एंजॉय कर रहे हो क्या आप लोग? ओके, यहाँ पे देखो कुछ कॉन्ट्रास्ट है, तो मैं बिल्कुल पसंद करूँगा कुछ डार्क खेल यहाँ पे खेलने के लिए।
एक्चुअली शेडो है, शेडो के बीच में कुछ गाड़ियाँ है। ओके थैंक यू कौशिक भाई, थैंक यू। वाटर कलर के लिए कौन सी हेयर का ब्रश बेस्ट रहेगा? नेचुरल हेयर का बेस्ट रहेगा, हमेशा वही बेस्ट रहता है। करते रहो सवाल, अच्छा लगेगा कि मुझे लगेगा है आप लोग। ओके, तो यहाँ पे कुछ हम्म कुछ यहाँ पे, अ, घर का जो कॉम्प्लेक्स है, कुछ बैकेट हमें निकालना है, तो जिसके लिए okay okay Bansika thank you. यहाँ से कैलीग्राफी छोटा वाला अच्छा रहेगा। कैलीग्राफी में क्या मज़ा है कि फ्लैट भी हो जाता है, बेचारा फ्लैट भी हो जाता है और पॉइंट भी बन जाता है, तो ये ज़्यादा काम आता है। यहाँ पे जैसे बहुत कलर जम रहा है तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं के बीच में थोड़ा सा डार्क छोड़ना चाहूँगा, रेफरेंस में भी है। और जैसे ही घर है ना, कुछ अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, ऐसा कोई आपको बांध के एकदम वैसे ही जाना है नहीं, ठीक है। क्या होता है कि हम घर खिड़की बनाने में बिजी रहते हैं, तो वो उतना पहले मोटा-मोटा जो बेस कलर है उसे यूज़ करना है, के बाद आपने सेकेंड वॉश के बाद आपने आना है उसमें बनाने के लिए। कई बार वो होता है अंधेरे में और आप क्या करते हो, खिड़कियाँ लाइट बना देते हो, तो मज़ा नहीं आता। हाँ, कलर को फेड होने से कैसे बचे?
डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट को बहुत इजी बना रहे हैं आप, अमेजिंग, थैंक यू माधविका जी। ओके, और देवब्रत जी, कलर को फेड होने से, फेड होने से क्या होता है कि काफ़ी उल्टा पुल्टा कलर ले लेते हैं हम, तब तब जाके वो फेड होने के चांसेस होते हैं। कई बार होता है कि ऑरेंज को नहीं लेना चाहिए, ऑरेंज ले लेते होंगे। कई बार होता है कि कोबाल्ट ब्लू नहीं लेना चाहिए, कोबाल्ट ब्लू ले लेते। कई बार सेलुलियन ब्लू नहीं लेना चाहिए, वो ले लेते हैं। कई बार क्रिम्सन नहीं लेना चाहिए, ले लेते हैं। तो ऐसे ऐसे वो आपको थोड़ा सा सिखलाई के अंदर आएगा कि कुछ कुछ कलर आप गलती से ले लेते हैं, या आपके जैसे ये ये आपके गंदा हो गया आप साफ़ नहीं करते, पैलेट गंदा हो रहा है साफ़ नहीं करते, ऐसे में भी होता है। तो इस तरह से एक स्पॉन्ज है मेरे पास, आप देख सकते हैं। और जो भी मैं आर्ट मटेरियल्स यूज़ कर रहा हूँ वो जो भी उसका सप्लाई, जो सप्लायर है, जो भी रैप एंड ओप, जो जिसका मैं ब्रांड एम्बेसडर हूँ, तो आप वहाँ से सारे ये सामान जो आपको परचेस कर सकते हैं आप। और मेरा कूपन कोड भी आप यूज़ कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगा। और दूसरा है ये जो लाइंस यूज़ कर रहा हूँ, तो स्पॉन्ज, स्पॉन्ज में टच करने से क्या होता है, उसका कलर को कम कर देता है। तो उस समय मुझे जितना चाहिए उतना मैं कलर यहाँ पे यूज़ करता हूँ। तो क्या करते हैं कि बहुत हार्ड लाइन यूज़ कर देते हैं। बहुत बारी मैंने देखा बहुत सारे स्टूडेंट्स को कि वो हार्ड लाइन यूज़ कर देते हैं, तो नहीं, वो हार्ड लाइन नहीं यूज़ होगा, ठीक है, मतलब काफ़ी डार्क लाइन नहीं यूज़ होगा। और अभी यहाँ पे जो मैं डार्क कुछ ऐड ऑन इसलिए कर रहा हूँ उसके बीच बीच में, ताकि ये एरिया गीला है, तो जो भी मैं अगर डार्क यूज़ कर रहा हूँ उसमें स्प्रेड होके क्या होगा और जल जाएगा। कुछ और कॉन्ट्रास्ट चाहिए इस एरिया ना, ये फोरग्राउंड है, फोरग्राउंड में थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट और चाहिए।
उसके लिए मैं एक पेन ग्रे भी यूज़ कर रहा हूँ, साथ में एक लूनर ब्लैक भी यूज़ कर रहा हूँ। कुछ कंट्रास्ट चाहिए, ये कुछ कंट्रास्ट है, ये कुछ कंट्रास्ट है। डरिए मत, ऐसे शेडोज आप डालिए, कोई बात नहीं, है ना। करके आगे जीत है। ओके, कल जो है कलरम यूट्यूब को फॉलो कीजिए साढ़े नौ बजे। हमारा जो एक आर्टिस्ट भाई है, बहुत अच्छा पेंटिंग करते हैं, उनका डेमो है साढ़े नौ बजे। थोड़ा थोड़ा मैं डिटेल्स कर रहा हूँ, इस एरिया में ज़्यादा डिटेल्स होगा, उधर थोड़ा सा ऐसे हल्के में चला जाऊँगा। कुछ कुछ घर में उसके ऊपर छत में कुछ है, ऐसे ऐसे कुछ चीज़ें जो है हमको क्या करता है कि कंपोजिशन को मीठा बनाने के लिए मदद करता है। आपको अक्सर सवाल करना चाहिए कि आ, हमें क्यों अच्छा लग रहा है। Sir ji, for cityscape painting which colour we must buy from which brand? नहीं नहीं नहीं, ऐसे कुछ नहीं कि cityscape के लिए अलग कुछ कलर है, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी आप कलर यूज़ कर रहे हो उससे भी हो सकता है। आप अपने बजट के हिसाब से आप ब्रांड चॉइस कर सकते हैं, इतना है।
कई बार हमें छोटा खिड़की बनाना होता है, वहाँ पे बहुत बड़ा बना देते हैं, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। ओके, अभी थोड़ा सा यहाँ पे कलर में थोड़ा सा मज़ेदार कलर यहाँ पे ब्लू थोड़ा सा दे देते हैं। तो ब्यूटीफुल, थैंक यू जी। अच्छा Nishikant sir, thank you, thank you sir जी। यहाँ पे देखो अभी कलर पर्सपेक्टिव क्या होता है कि जो हम कलर यहाँ पे यूज़ किया वो वहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा डार्क आएगा, बट गीले गीले पे थोड़ा डार्क देंगे, थोड़ा सा डार्क है उसका मज़ा भी आएगा। बट ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो आप कलर यूज़ कर रहे हो वो दूर जाते थे, उसको कलर को कम करते जाना है। तो हम मैं बाकी एरिया में वही सिलसिला जारी रखता हूँ, सिवाय यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट चाहिए कि उस शेडो को हमने आ, देना है और मज़ा आएगा उसके वजह से भी। भी कुछ अरे उसके ऊपर जो छत के ऊपर कुछ दिख रहा है, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत कुछ काफ़ी मज़ेदार होता है ऐसा। इसका थोड़ा सा हिम्मत करके आपको करना है। जो चीज़ मुश्किल लगता है उसी को तो करना है।
कुछ कुछ हिस्से में बस महसूस कराएंगे ये है वो है, बनाएंगे कुछ भी नहीं। हाईलाइट के लिए वाइट यूज़ कर सकते हैं क्या? वाइट, वाइट यूज़ करने के लिए देखिए बहुत ज़्यादा एरिया होगा, बहुत बार यूज़ करने से वो मज़ा नहीं आता। तो एक आधा छोटा मोटा पॉइंट में आप यूज़ कर सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो पहले से ही प्लानिंग करो कि आप उस पर बचा के जाओ कि आपकी उसकी नौबत ना आए कि वो वाइट कलर यूज़ करें। अच्छा, मैंने बहुत सारे वीडियोस ओपन किया है, जो भी क्लासेस भी एक दो वीडियो मैंने ओपन किया है ताकि आप जान जाए कि किस तरह से मेरे क्लासेस चलता है। तो वो भी आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन, वो क्या करता है एल्गोरिदम आपको रोटेट करके आपको भेजता है आपके पास। तो आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको वो दिखेगा। और वैसे जिनको, जिन्होंने सब्सक्राइब किया आप देख सकते हैं, बहुत सारे वीडियोस मैंने ओपन किया है, तो उनको देख के आप समझ सकते हैं कि किस तरह से मेरे क्लासेस चलते हैं, online क्लासेस। ज़रूरी क्या है कि आपके पेंटिंग के रिव्यू वो ज़्यादा ज़रूरी है। भी बहुत फ्लैट सा एरिया है, यहाँ पे कुछ ना कुछ है करके मैं दिखा देता हूँ।
लेफ्ट साइड ऑलमोस्ट मेरा जो है कवर हो चुके हैं। ओके, थोड़ा सा धीरे धीरे अभी यहाँ पे एक टेल आएगा जिससे कि कंपोजिशन में बैलेंस हो जाएगा। ये ज़्यादा डार्क लग रहा है, देखेंगे अगर जरूरत पड़े तो बाद में इसे निकाल भी सकते हैं। I always find bird eyes views difficult, but you have explained it is very easy and interesting way. I will definitely try to once reach. Okay okay okay, good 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 Bansika, जरूर जरूर ट्राई करो। और सजेस्ट करूँगा कि जैसे आप जब शुरू कर रहे हो बहुत कुछ मत बनाओ, थोड़ा सिंपल सिंपल करके, मतलब इनको रफली ड्रॉ करो, कुछ एक बिल्डिंग्स, कुछ एक एरिया को अच्छी तरह ड्रॉ करके उसके अंदर लाइट एंड शेडोज़ को पूरा प्रॉपर करो। इस तरह से हम कैमरे में फोकस करते किसी एरिया में, ऐसे इस तरह से करो। ओके, धीरे धीरे हम क्या कर रहे हैं कि कुछ एरिया है हम उसे दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अ, कलर में बहुत सारे वाटर ऐड कर रहा हूँ जिससे कि वो दूर जाते हुए भी कलर हार्ड ना हो। यहाँ पे कुछ टेंपल सा या ऐसा कुछ गुंबद सा बना हुआ को निकालने के लिए मुझे बैकग्राउंड में एक डार्क कलर प्लेस कर रहा हूँ मैं, जिससे वो देखो निकल के आ गया ये। कई बार ऐसा सिचुएशन आता है कि हमको थोड़ा सा डार्क खेलना होता है कुछ कॉन्ट्रास्ट के लिए। अगर डबल स्ट्रेच कुछ ऐसा महसूस हो रहा था तो भी चलो बना दिया। हाँ जरूर जरूर बंसी का गुज ट्राई करो, गुज आमे and beautiful. Thank you thank you thank you Vipin ji. Okay, picture अभी बाकी है थोड़ा सा इस एरिया में। तो यहाँ पे क्या होता है कि हम सूखे सूखे में काम नहीं करेंगे। यहाँ पे क्या करना है कि देखो पहले क्या करूँगा मैं, एक तो एक तो वाटर में लगा ही देता हूँ।
क्योंकि वाटर क्या है, वो वाटर के साथ थोड़ा हल्का सा वहाँ पे ग्रे टोन जो भी था वो लगा देता हूँ। थोड़ा गीला कर लिया, ठीक है। गीला करने के बाद अभी देखना है कि थोड़ा सा रेड ब्राउन कलर है, अल्ट्रामरीन है, थोड़ा टार्कोइस है। उतना कंट्रास्ट नहीं बढ़ाएंगे, आई मीन बहुत सारे कलर नहीं यूज़ करेंगे जिससे कि वो काफ़ी हार्ड हो जाए और, और दूर का जो सॉफ्टनेस चला जाए वो नहीं करेंगे। नीचे हिस्से में थोड़ा सा, इस हिस्से में थोड़ा सा डार्क चाहिए, जैसे कि वो शेडो के साथ थोड़ा सा मर्ज हो जाए। ऐसे में है इस एरिया में। तो नेचर का यही खेल है कि कुछ अगर आपको लाइट दिख रहा है उसके आसपास कुछ ना कुछ तो डार्क है जिसकी वजह से आपको दिख रहा है वो लाइट।
थोड़ा सा उसमें एक्टिव कर रहा हूँ। गाड़ी बाकी है, गाड़ी जैसे होगा बड़ा मज़ा आएगा इस एरिया में। इतना बिजी शेड्यूल के बीच में भी खिड़की बनाना है। बिल्डिंग तभी महसूस होगा जब उसमें खिड़कियाँ ठीक से बनेगा। ओके, दूर जा रहा है अभी, थोड़ा सा स्मोक के साथ खेलेंगे। आई मीन्स लेवेंडर को एक्टिव करते थोड़ा। लेवेंडर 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 नहीं है तो आप कोबाल्ट ब्लू यूज़ कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, हल्का करके। एक्चुअली लेवेंडर के अंदर थोड़ा वाइट है और जिसके वजह से वो स्मोकी, थोड़ा स्मोक सा।
कुछ है, कुछ है लग रहा है ना, कुछ है, कुछ है, कुछ है, कुछ है। Govind ji thank you, <laughs> you take challenging photo to paint. नहीं नहीं, बड़े इजी है सर, बहुत मज़ेदार है। मैं वही बताने, बताना, बताने के लिए ये कंपोजिशन लेके आया, कितना इजी है देखिए, कितना एंजॉय के साथ। मैं कुछ, आप जूम करेंगे परेशान हो जाएंगे, मैं कुछ भी नहीं बना रहा हूँ, बस, अ, कलर कंपोज कर रहा हूँ, थोड़ा इधर उधर कलर टच कर रहा हूँ जिससे वो महसूस हो रहा है। हाँ, थोड़ा डिटेल्स को आपको समझना होगा, बिल्डिंग किधर को है, किधर को है, वो लाइंस किधर को है, एक इधर गया है वो उधर गया, उसमें वो कनेक्शन नहीं होगा, वो भी देखना पड़ेगा। हाँ, आग लगा क्या? Thank you <laughs> thank you Nishikant ji. नहीं नहीं ऐसा नहीं, मैं थोड़ा सा हम्म, ओके देखो अभी क्या है कि इस, इसका जो छत है वो कब दिखेगा, वो दूर वाला हिस्सा में, बट अभी यहाँ पे थोड़ा सा संभाल के काम करना होगा क्योंकि इस एरिया में ज़्यादा ना वो ड्रामा नहीं चलेगा। यहाँ पे थोड़ा सा बस मुझे एक खेल ऐसे दे के निकलना है। क्या मज़ेदार है, यहाँ से भी रास्ता दिख रहा है एक, बट <laughs> कंपोजिशन बाकी बहुत अच्छा है। अच्छा, जिनको ये कंपोजिशन चाहिए वो मुझे पर्सनल व्हाट्सअप करे, 7009162970, उनको मैं ये जो कंपोजिशन भी, आ, फोटोग्राफ जो है आपको शेयर कर दूंगा, जिससे कि आप ट्राई कर सकते हैं, जरूर ट्राई करें। और, और मैं पिछले हफ्ता उससे पहले मैंने एक टेक्सचर के ऊपर मैं, आ, डेमो दिया था, तो यहाँ पे कोई है वो डेमो देखे थे आप लोग? अगर नहीं देखे हैं तो वो भी आपके लिए काम का था बहुत। टेक्सचर, वाटर कलर के अंदर टेक्सचर कैसे बनाना है, टेक्सचर के ऊपर मैंने बहुत कुछ शेयर किया आप लोगों को, वो ज़रूर देखें। लेवेंडर भी मिज़ोलो का है, बहुत कम यूज़ होता है ऐसे, बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ होता है ऐसे रेयर कंडीशन में। बट है आपको क्या होता है कि कलर जो भी हम जैसे हम यूज़ करते हैं, हमको क्या कलर पसंद आया, आपको क्या कलर पसंद आएगा, जब तक आप उस कलर को नहीं यूज़ करेंगे तब आपको समझ में नहीं आएगा। तो ब्रांड में, हर ब्रांड में हर कलर जितना हो सके आपको खुद को जजमेंट करना है और उस ब्रांड को यूज़ करना है, लेना है, और जिससे कि आपको महसूस हो जाएगा।
अभी जैसे कि रैप एंड में सुपरविजन का कलर आया, उसमें भी बहुत कुछ कलर, बहुत मज़ेदार कलर है। Krupa ma'am, this is simple awesome, thank you, thank you ma'am, thank you. <laughs> Okay, तो देखो यहाँ पे वो जो कट, छोटे छोटे कट दिया ना, वो धूप का असर कर रहा है, है ना। अच्छा, यहाँ पे जैसे कट दिया वो भी कर रहा है, तो क्यों ना यहाँ पे है ही नहीं, यहाँ पे दो चार दे देते, हमारे हाथ में है ना दो चार। और क्या होगा, कुछ ये जो इस एरिया में जैसे ही थोड़ा काम होगा तो मज़ा आ जाएगा। डिटेल्स जो भी कर रहा हूँ, कलर कितना ले रहा हूँ उसे समझना है थोड़ा सा कि कितना कलर लिया उस वहाँ पे डिटेल्स करने के लिए। एक पैचुलर भी है, उसे भी एक्टिव करता हूँ थोड़ा। ये सब चीज़ मैं वो टेक्सचर वाला क्लास में बताया, ठीक है, सब ज़रूर उस वीडियोस को ज़रा देख सकते हैं। स्पैचुलर आप खुद भी बना सकते हैं, कैसे कि एटीएम कार्ड हो गया पुराना, ये मैंने वो नाइफ पैलेट पेंटिंग में जो यूज़ होता है उसको एक साथ काट दिया, तो आपको अभी खिड़की का लाइट दिख रहा होगा, दिख रहा है ना? ओके, दो चार गाड़ी भी दिखा देते हैं नीचे।
इसे कहते हैं पैचुलर, एक्टिव हो जाता है। और ज़्यादा, और ज़्यादा active. <laughs> Vikram sir thank you so much. Vikram sir ने कह, कह रहे सब्जेक्ट भी ऊंची है, ऊंचाई से लिया है, ऊंचे लोग ऊंची पसंद है। <laughs> आप लोगों से तो सीखा है सब। <laughs> तो जैसे आप लोग सिख-, सिखाएंगे वैसे ही हम आगे करते रहेंगे सर। तो ये जो आइडिया है, आ, बिकन सर का ही है, ठीक है। तो जो भी आप लोगों को सीखना है, जो भी कुछ है, आप हमें, अ, टाइम टू टाइम अपडेट देते रहिए। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि व्यू तो हो रहा है, सब्सक्राइब नहीं हो रहा है। <clears throat> ओके, अभी छोटा सा काम है, पाँच दस मिनट का काम है। <clears throat> और मैं और एक चीज़ बताता हूँ, जब भी, जब भी कभी आप किसी भी, अ, डेमो देख रहे हो, चाहे <clears throat> यूट्यूब में देख रहे हो, चाहे कहीं पे ऑफलाइन online कहीं पर भी देख रहे हो, लास्ट जो फिफ्टीन मिनट है ना, वो ज़रूर देखना है। लास्ट फिफ्टीन मिनट में बहुत कुछ बदल दे, बदल जाता है। अभी वो लास्ट जो फिफ्टीन मिनट में जाने से पहले को थोड़ा सा मैं ये निकाल दिया, थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में, मेरे को भी अच्छा लगता ना। ओके, तो पहले तो हमें कुछ यहाँ पे गाड़ियाँ बनाना है। कितना इजी गाड़ी है देखो। पहले मैं हल्का कलर लगाऊंगा। टोटली पेंटिंग जो है काफ़ी इजी है, आप इसे अगर समझे इजी तो इजी है।
तो हर वीडियो के बीच, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा जो है online क्लासेस का डिटेल्स दिया हुआ है और जो पसंद करते कि रेगुलर बेसिस क्लास करना है वो ज़रूर ज्वाइन कर सकते। तो मैं बहुत हैप्पी हूँ कि अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट्स जो भी online के ज़रिए अभी भी मुझे दिख रहे हैं, यहाँ पे <clears throat> जुड़ा हुआ है। तो पिछले दो साल से कंटिन्यू क्लास कर रहे हैं और काफ़ी इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं। और उसके साथ साथ मैं ये भी चाहता हूँ कि वो अपने अपने online के ज़रिए या अपने ऑफलाइन के ज़रिए अपने स्टूडेंट्स को भी सिखाए। तो इस तरह से सिलसिला चल रहा है। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि इस तरह से जो दो साल से कंटिन्यू बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आप में से कोई सोच रहे हो तो अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। अलग अलग क्लास है, फ्लावर्स का, portrait का, landscape, cityscape. जो cityscape है वो ज़्यादातर एडवांस क्लास में रखता हूँ, जो landscape वगैरह वो Intermediate में रखता हूँ, और जो Basic Watercolor है वो जो मीडियम मतलब ऑयल acrylic छोड़ के जो यहाँ पे स्विच कर रहा है वो शुरू में अगर ये देखेंगे थोड़ा अच्छा रहेगा, वो क्लास अटेंड करेंगे तो उनके लिए अच्छा है। छोटे छोटे फिगर डालना है, बहुत ही छोटे छोटे, यहाँ पे बड़ा बड़ा नहीं डाल सकते, बहुत हाइट महसूस हो गया कराना है। और जो भी फिगर छोटे छोटे डाल रहा हूँ उसमें भी शेडो डालना है, मतलब कितना एक्यूरेट काम करना है, छोटे छोटे भी एक्यूरेट काम करना है। जैसे ये दिया थोड़ा उसके नीचे नीचे अभी मैं थोड़ा शेडो डालूंगा। अभी जैसे ये गाड़ी बनाया इसका भी शेडो डालूंगा। देखो गाड़ी एकदम रेडी हो गया रास्ते के ऊपर। यहाँ पे बहुत सारे गाड़ी बनाया था मैं, वो ढक दिया कलर से।
डबल स्टेज करना है जिससे वो गाड़ी लगे, मतलब वो शीशा वाला बहुत छोटा है, जूम करेंगे देखेंगे तो ये ज़रूर मैं शेयर करूँगा इंस्टाग्राम पे और ग्रुप में भी, और इनका कंपोजिशन आपको मिल सकता है। और आपको अच्छा लगा ना ज़रूर मुड़ के एक बार लाइक और कमेंट्स कर दीजिएगा, जिससे आ, जो यूट्यूब का जो एल्गोरिदम है वो काम कर जाए। और सब्सक्राइब आपको बोल के मैं करा नहीं सकता। <laughs> तो दो चीज़ है। हाँ, इनका भी बैटरी लो हो गया, मेरा टैब का चलेगा, no problem. Okay Bansika, thank you so much. और मैं ज़रा जूम करके भी दिखाना चाहूँगा इसे। यस, तो देखो वो जो लोग चल रहे हैं ना, उसमें बंसिका भी है, दिख रहा है बंसिका? किधर है, ढूंढो। इन सब में थोड़ा शैडो डालो, ऐसा नहीं लगना चाहिए किसी में शैडो आ रहा है, कोई भूत है, तो सब में शैडो होना चाहिए, इधर भी डाला है।
जी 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 शर्मिष्ठा मैम दोबारा हो गया ना। <laughs> ज़रूर ज़रूर। तो मैं वही कह रहा था कि जूम करके देखेंगे तो परेशान हो जाएंगे, कुछ भी नहीं है इसमें। मैंने एंजॉय किया टोटली। आ, किस तरह से लाइन drawing को देखना है वो देखना है, किस तरह से आप ऑन द स्पॉट में भी उसे कर सकते हैं वो भी है। और ओके, तो देखो धीरे धीरे जो डेप्थ में हमने क्या किया, कलर के स्केल यहाँ तक लेके आया था, उसके बाद क्या किया, हल्का करते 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 हमने क्या किया, आ, एकदम लाइट कर दिया उधर, है ना। तो इस तरह से जो है कंपोजिशन को किया। Thank you Nishikant sir, thank you so much. Meenu ma'am thank you. Okay, देखो यहाँ पे सारे जो काम कर रहा है, जो भी उसके बीच में कुछ ब्रश के बीच में कुछ अगर ब्रश खुल गया जब खिड़की बना रहा था, बट उसके बीच में जो लाइन आ गया वो भी काम आ जाता है। तो इस तरह से चीज़ें हो जाता है। तो drawing को कैसे करना मैं स्टार्टिंग में बताया, जिन्होंने स्टार्टिंग में नहीं देखा ज़रूर देखिएगा। आ, कुछ इस तरह से यहाँ पे ये चिमनियाँ जो है ना वहाँ निकलता है, चिमनियाँ बना दो, चिमनियाँ बना दो, फिर उसका शैडो डालो, पंगा है। तो टोटल पेंटिंग ये था। थैंक यू अमेया जी। अब बहुत जल्द हम मुंबई भी आ रहे हैं एकदम ऑफलाइन के लिए। ऑफलाइन टू डेज़ वर्कशॉप का प्लान हो चुका है मुंबई में, तो वहाँ पर भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। सब लोग लाइक करो जल्दी, निशिकांत सर ने बता दिया। <laughs> थैंक यू, थैंक यू, शुक्रिया निशिकांत जी। और आपके बिल्कुल आ, ओके, कुछ सवाल और है क्या? तो एक तो आप लोगों ने कहा कि फिगरेटिव लेके आना है, तो मैं ज़रूर सिकंदर सर को रिक्वेस्ट किया है कि आ, कि फिगरेटिव के साथ आप आए, तो वो सर शायद लेके आएंगे। और Bikram sir thank you sir. Okay sir ji please come to Bangalore. ऐसे ही दूर से ही बता देते रहो, जब उधर आएंगे मिलेंगे नहीं आप। पानी राव जी आप thank you, thank you. Jyoti ji sir wrap and से वाटर कलर के राउंड और फ्लैट ब्रश कौन सा लूँ?
वाटर कलर का, ओ अच्छा वाटर कलर के लिए आ, आप आपके आ, एक बहुत अच्छा राउंड ब्रश है जो कि मेड इन ताइवान है। एक सेकेंड, सॉरी, कितना टाइम, इतना टाइम हो गया क्या? बैटरी चेंज करना लगा। हाँ, तो मैं कह रहा था कि जो रैप एंड में आप बहुत ही तो कुछ जैसे कैलीग्राफी ब्रश है वो भी आपको मिल सकता है, और एक ब्रश है जो तीनों का जो सेट है वो सुपरविजन का इस तरह से राउंड ब्रश है, काफ़ी खूबसूरत है और नेचुरल हेयर है, तीनों का सेट है, वो भी ले सकते हैं आप। ब्लैक कलर के मेड इन ताइवान है। फ्लैट ब्रश अभी वो ला रहा है, थोड़ा कुछ दिन और लगेगा। Thank you Rajendra sir, thank you, thank you ji. Vivek ji, but it is missing the flowing water like that is where it is. अच्छा, तो आप बाद में देखेंगे तो ये शायद आपको मिल जाएगा, ठीक है। ओके, तो थैंक यू। यहीं पे मैं यहाँ पे क्लोज करता हूँ। और कोई सवाल है किसी को? Okay. It is not pure watercolor painting but more like poster color. As you like, as you wish, as you think, I don't care. Meenu ma'am, और रैप एंड का पास चाइनीज़ लाइनर ब्रश नहीं है। चाइनीज़ लाइनर ब्रश, चाइनीज़ में लाइनर ब्रश कुछ नया प्रोडक्ट आने वाला है, लाइनर के भी काम आएगा वो। Okay, for the Kadam beautiful art. Okay, तो thank you and good night. मुझे उम्मीद, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आया, और अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक कमेंट्स कीजिएगा, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट कंपोजिशन के साथ जो कि आपके लिए बहुत आ, काम आने वाला है। तो thank you, tata, good night and bye bye.